जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों, nag panchmi की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। सांप कैसे बने विषैले सांपों के अंदर इतना जहर कहां से आया? हम आपको एक बात बता दें कि पहले सांप जहरीले नहीं थे, तो फिर सांपों में जहर कब और कैसे आया, आइए जानते हैं। और साथ में ही हम जानेंगे कि nag panchmi पर कुछ आसान उपाय से आप अपने हर समस्याओं का छुटकारा पा सकते हो। nag panchmi के मौके पर हम आपको बताते हैं कि आखिर सांप के विष का क्या राज है और सांप कैसे विषैले बन गए। शिव पुराण में मिलती है कथा, सांप को देखकर भय लगने लगता है कि सांप काट ना ले, लेकिन आपको पता है कि पहले सांप बिच्छुओं में पहले जहर नहीं था। शिव पुराण में कथा मिलती है कि पहले सांप विषहीन अर्थात बिना जहर के होते थे। कथा के अनुसार, कथा शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी और भी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। कथा के अनुसार भगवान विष्णु ने देवराज इंद्र को दुर्वासा ऋषि के शाप से मुक्ति के लिए असुरों के साथ मिलकर सागर मंथन के लिए कहा और देवताओं को सागर मंथन से निकलने वाले अमृत को लेकर लालच दिया। तब देवताओं और असुरों के बीच सागर मंथन शुरू हुआ। भगवान विष्णु ने कच्छप का अवतार लेकर समुद्र के बीचों बीच रहे और उनके ऊपर मदरांचल पर्वत रखा गया। इसके बाद वासुकी नाग को रस्सी बनाकर एक ओर असुरों ने पकड़ा तो दूसरी तरफ देवताओं ने। इसके बाद समुद्र मंथन करना शुरू किया। समुद्र मंथन के दौरान एक एक करके कई चीजें निकलने लगीं। उसी क्रम में हलाहल नाम का विष निकला, जिसकी तीव्रता बहुत ज्यादा थी। सभी देवता और असुर हलाहल विष के प्रभाव से आहत होने लगे। तब देवी देवताओं को चिंता होने लगी कि अगर यह विष संसार में रह गया तो कोई भी जीवित नहीं बच पाएगा। तब सभी देवी देवताओं ने भगवान शिव से प्रार्थना की। भगवान शिव ने देवी देवताओं की प्रार्थना को स्वीकार करते हुए हथेली से मुख में विष को रख लिया और लेकिन उसको कंठ यानी गले से नीचे नहीं उतरने दिया। उस विष के प्रभाव से भगवान शिव का कंठ नीला पड़ गया। तभी से भगवान शिव नीलकंठ कहलाए। भगवान शिव जब हथेली से विष का पान कर रहे थे तब विष की कुछ बूंदें पृथ्वी पर गिर गईं। सांप, बिच्छुओं और कई कीड़ों ने विष की बूंदों को चाट लिया। तभी से सांप और बिच्छू विषैले हो गए। शिव पुराण में सांपों के विषैले होने का यही कारण बताया गया है। आइए अब हम जानते हैं कि ऐसे कुछ आसान उपाय जिससे हम हमारी हर समस्याओं का छुटकारा पा सकते हैं। nag panchmi के दिन कुछ आसान उपाय करने से आप अपनी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। nag panchmi पर बनाए ये पकवान, अगर कोई व्यक्ति nag panchmi के दिन खीरा, नींबू, दही और चावल को मिलाकर एक विशेष पकवान बनाया जाता है, जिसे नाग देवता और कुल देवी देवता को अर्पण करें और स्वयं भी परिवार सहित प्रसाद रूप में ग्रहण करें। इससे नागवंश का भय नहीं होता और व्यक्ति निरोग और सुखी होता है। इसके अलावा धन संपत्ति की समस्या से कोई परेशान है तो उन्हें nag panchmi के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर गाय के गोबर से नाग देवता का चित्र बनाइए।
और नाग गायत्री मंत्र का कम से कम 108 बार जप करें और आस्तिक मुनि का ध्यान करें और इनके नाम का भी जप करें। ऐसे करने से व्यक्ति को नाग का भय कम होता है। nag panchmi के दिन भगवान शिव के साथ नाग देवता की पूजा करें। जल और दूध मिलकर नाग देवता को अर्पित करें। साथ ही धन का लावा भी नाग देवता को अर्पित करें। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार nag panchami के दिन nag panchmi ki katha सुने और पढ़ने से व्यक्ति की मनोकामना पूरी होती है। साथ ही काल सर्प दोष का प्रभाव भी काफी कम होता है। साथ ही पाप ग्रह राहु केतु का प्रभाव भी कम किया जा सकता है। दोस्तों, कहते हैं सच्ची श्रद्धा से सच्चे मन से अगर पूजा करेंगे तो हर मनोकामना पूर्ण जरूर होगी। हर हर महादेव। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।